Hello everyone, in this lecture we are going to learn about permanent magnet moving coil instrument. हम लोग PMMC instrument के बारे में पढ़ेंगे। PMMC instrument जो है एक इंस्ट्रूमेंट है जिसकी मदद से हम लोग क्या करते हैं, डीसी वैल्यू को मेजर करते हैं। इसका जो कंस्ट्रक्शन होता है PMMC instrument का, वो डी आर्सोनेबल गैल्वेनोमीटर की तरह ही होता है। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे दो है डायग्राम, एक आपका ये है और एक आपका ये है। यहाँ पे जो हम लोग कॉइल यूज किए हैं वो रेक्टेंगुलर कॉइल है। कैसा है? रेक्टेंगुलर कॉइल है। और यहाँ पे जो हम लोग कॉइल यूज किए हैं वो कैसा है, यहाँ पे भी हम लोग रेक्टेंगुलर टाइप का ही किए हैं। तो यहाँ पे रेडियल फील्ड बन रहा है। एक ये डायग्राम हो गया और ये एक ये डायग्राम हो गया। पहले ये बनाइए, उसके बाद ये बनाइए। तो ये आपका PMMC instrument का डायग्राम है। अगर इस डायग्राम को हम लोग अच्छे से देखें तो देखिए दो मैग्नेट है, दो परमानेंट मैग्नेट है, नॉर्थ पोल और साउथ पोल, दो परमानेंट मैग्नेट है। उसके बीच में क्या है, ये आपका ये कोर है, कोर अंदर वाला पार्ट जो है कोर है जो कि स्टेशनरी होता है। और ये क्या है, फॉर्मर है। फॉर्मर पे क्या है, कॉइल को लपेटा गया है। फॉर्मर पे क्या होता है, फॉर्मर एक स्थिर पार्ट होता है जिसपे कॉइल को लपेटा। सपोज कीजिए यही फॉर्मर हो गया, इस पे जो कॉइल लपेटिएगा तो ये फॉर्मर हो गया और ये जो लपेटेंगे वो क्या हो जाएगा, कॉइल हो जाएगा, लपेटा जो करेंगे तो ये ऊपर वाला कॉइल है और अंदर में फॉर्मर, फॉर्मर है। अब देखिए ये जो आपका PMMC instrument है वो किस पे है, एक बियरिंग है, पाइवोट एंड जीवल बियरिंग। एक बियरिंग पे ये क्या है, अटका हुआ है नीचे से और ऊपर दोनों जगह पाइवोट एंड जीवल बियरिंग लगा हुआ है। उसके नीचे अगर हम लोग जाएं तो यहाँ पे स्प्रिंग लगा हुआ है। और फिर यहाँ पे देखिए बैलेंसिंग वेट है जो कि बैलेंस करके रखेगा, वो इसको बैलेंस करके झ-, झुके नहीं, इसलिए बैलेंस करके। यहाँ पे ये पॉइंटर है, स्केल है और यहाँ पे स्केल में मिरर लगा हुआ है। ओके, ये आपका बाहर वाला कॉइल है, उसके अंदर फॉर्मर है जिस पे कॉइल को लपेटा गया है। इसमें देखिए ये डायग्राम में, तो ये डायग्राम में आप देखिए यहाँ पे कुछ उस तरह का है। यहाँ पे ये स्केल है, ये आपका पॉइंटर है, ये क्या है, this is pointer, ये आपका परमानेंट मैग्नेट है ये दोनों। और यहाँ पे देखिए रेडियल फील्ड जनरेट हो रहा है, रेडियल फील्ड प्रोड्यूस हो रहा है। और ये आपका बैलेंसिंग वेट है, ये आपका मूविंग कॉइल है। ठीक है, तो ये आपका PMMC instrument का डायग्राम है। अगर इसके बारे में हम लोग देखें तो क्या कर रहा है, देखिए the permanent magnet moving coil instrument is the most accurate type for DC measurement. Permanent magnet moving coil instrument जो होता है वो सबसे एक्यूरेट इंस्ट्रूमेंट माना जाता है किसके लिए, डीसी इंस्ट्रूमेंट, डीसी मेजरमेंट करने के लिए। ये केवल और केवल डीसी मेजरमेंट ही करता है। The working principle of these instrument These instrument means PMMC instrument is the same as that of the d'Arsonval type of galvanometer. जो आप डीआर्सोनेबल टाइप ऑफ गैल्वेनोमीटर पढ़े हैं उसके ही तरह इसका भी वर्किंग है, same to same working principle उसी की तरह इसका भी है। द डिफरेंस बीइंग that, अब डिफरेंस क्या है उसमें थोड़ा चेंजिंग है, that direct reading instrument is provided with a pointer and scale. यहाँ पे क्या है, डायरेक्ट जो है रीडिंग आप ले सकते हैं, पॉइंटर और स्केल की मदद से डायरेक्ट रीडिंग यहाँ पे ले सकते हैं। वही वहाँ पे क्या था, मिरर के थ्रू हम लोग रीडिंग देखते थे। तो यहाँ पे डिफरेंस यही है, जो आप डायरेक्ट इसमें PMMC इंस्ट्रूमेंट में रीडिंग ले सकते हैं पॉइंटर और स्केल की मदद से। नेक्स्ट हम लोग डिफरेंट पार्ट देखते हैं, जैसे कि मूविंग कॉइल। मूविंग कॉइल इसका सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, नाम से ही क्लियर है, permanent magnet moving coil means magnet जो होगा वो परमानेंटली होगा और कॉइल जो होगा मूव करेगा। तो मूविंग कॉइल जो होता है, देखिए moving coil is wound with many turns of silk covered copper wire. जो वायर यूज किया जाता है मूविंग कॉइल में वो कौन सा होता है, सिल्क कवर्ड कॉपर वायर होता है। कॉपर वायर का वायर का हम लोग यूज करते हैं जिसको वाइंडिंग करने के लिए, वाइंड मीन्स लपेटना, लपेटते हैं हम लोग फॉर्मर पे। Coil is, the coil is mounted on a rectangular aluminium former. हम लोग कॉइल को माउंट करते हैं किस पे, रेक्टेंगुलर फॉर्मर जो है, ये फॉर्मर पे हम लोग क्या करते हैं, कॉइल को लपेटते हैं। Which is pivoted on jewel bearing, jewelled bearing. जो पाइवोटेड कहाँ रहता है, देखिए ये जो फॉर्मर है वो कहाँ पे पाइवोटेड है, ज्वेल बियरिंग पे पाइवोटेड है, यहाँ नीचे और ऊपर भी। The coil moves freely in the field of a permanent magnet. ये जो मैग्नेट है उसका जो फील्ड जनरेट होगा उसमें क्या होगा, कॉइल जो है परमानेंटली मूव करेगा। इस फी-, इसके फील्ड में, परमानेंट मैग्नेट के फील्ड में जो गैप है उसी में क्या होगा, कॉइल मूव करेगा। दोनों परमानेंट मैग्नेट के बीच में कॉइल मूव करेगा। अब यहाँ पे देखिए जो अदर पार्ट है वो क्या है, मैग्नेट सिस्टम है। तो मैग्नेट सिस्टम में देखिए कह रहा है there has been considerable development in materials for permanent magnet. जो परमानेंट मैग्नेट है उसमें क्या है, कुछ डेवलपमेंट किया गया है, कुछ लेटेस्ट जो है ये उसको मॉडिफाई किया गया है। And therefore magnet assembly have undergone a lot of change, जिससे कि हो बहुत सारा चेंज आया है in the recent past. Magnet system में क्या हो गया, बहुत सारा चेंज आया है रिसेंट पास्ट में।
नेक्स्ट है कंट्रोल। कंट्रोल जो है हम लोग दो मैग्नेट यूज करते हैं, नॉर्थ पोल साउथ पोल देखे हैं आप, जो कि फिक्स होता है, वही मैग्नेट सिस्टम की यहाँ पे बात हो रही है। नेक्स्ट है कंट्रोल। तो देखिए यहाँ पे when the coil is supported between two jewel bearing, हम लोग देखे हैं दो ज्वेल बियरिंग, एक आपका नीचे होता है कॉइल के नीचे और एक कॉइल के ऊपर। डायग्राम में आप देखे हैं सपोर्टेड होता है। The control torque is provided by two phosphor bronze hair spring. वो जो दो स्प्रिंग होता है ऊपर और नीचे, उसके द्वारा क्या होता है, ये फ-, वो किसका बना होता है, फॉस्फर ब्रॉन्ज का। हेयर स्प्रिंग मीन्स पतला सा स्प्रिंग होता है, एकदम पतला टाइप का, ठीक है, जो क्या करता है, कंट्रोल टर्क उससे प्रोड्यूस होता है। जो स्प्रिंग हम लोग यूज करते हैं वो क्या करता है, कंट्रोलिंग टर्क प्रोड्यूस करता है। These springs also serve to lead current in and out of the coil. और ये जो स्प्रिंग होता है वो ऑल्सो क्या करता है, ये करंट जो है कॉइल में जाता है उसके थ्रू, स्प्रिंग के थ्रू, और फिर कॉइल जो है में से आउट होता है करंट। तो इन आउट भी करता है करंट को, और क्या करता है, कंट्रोल टर्क को प्रोड्यूस करता है स्प्रिंग, ठीक है। नेक्स्ट है damping. Damping, damping torque is produced by movement of the aluminium former. जो एल्युमिनियम फॉर्मर है उसके कारण जो होता है डैम्पिंग टर्क प्रोड्यूस होता है। Moving in the magnetic field of the permanent magnet. जो फॉर्मर होता है एल्युमिनियम फॉर्मर, जो आपका देखे हैं कॉइल के नीचे रहता है जस्ट this वाला, ये पार्ट जब मूव करता है परमानेंट मैग्नेट जो है उसके फील्ड में, ये जो इस दोनों फील्ड के बीच में जो मूव करता है तो ये क्या करता है, डैम्पिंग टर्क को प्रोड्यूस करता है, डैम्पिंग टर्क को प्रोड्यूस करता है। Moving in the magnetic field of the permanent magnet. Permanent magnet का जो मैग्नेटिक फील्ड होगा ये यहाँ जनरेट होगा और यहाँ इसमें जो मूव करेगा उससे क्या होगा, डैम्पिंग टर्क प्रोड्यूस करेगा। नेक्स्ट है पॉइंटर एंड स्केल। जो पॉइंटर एंड स्केल हम लोग यूज करते हैं PMMC instrument में, उसके बारे में देखिए। The pointer is carried by the spindle and moves over a graduated scale. जो पॉइंटर होता है वो किससे लगा होता है, स्पाइंडल से लगा हुआ रहता है। स्पाइंडल एक सपोर्ट चाहिए तब तो मूवमेंट होगा। यहाँ स्पाइंडल है, यहाँ स्पाइंडल से रह-, क्या रहता है, सपोर्टेड रहता है, और उसके ऊपर क्या होता है, पॉइंटर के ऊपर स्केल रहता है, कुछ इस तरह का। ये आपका स्केल हो गया और ये आपका पॉइंटर हो गया, इस तरह का ये पॉइंटर हो गया। और ये क्या होगा, यहाँ पे सपोर्टेड होगा किसी ना किसी चीज़ से, सपोर्ट होगा इसका, सपोर्टेड होगा स्पाइंडल से। The pointer is of light weight कंस्ट्रक्शन। और पॉइंटर जो होता है, जो ये जो पॉइंटर है ये क्या होता है, लाइट वेट होता है, कम वजन होता है। अगर ज़्यादा वजन इसका होगा तो क्या होगा, इसको ये जो स्पाइंडल है वो टूट सकता है, स्पाइंडल टूट सकता है या इसका फ्लक्चुएशन अच्छे से नहीं होगा। तो ये लाइट वेट का होता है, ठीक है। अब हम लोग देखें तो permanent magnet moving coil instrument का जो टर्क इक्वेशन होता है वो same to same D Arssonneval galvanometer की तरह होता है। सेम एज टर्क इक्वेशन जो है, torque equation same as d'Arsonval galvanometer, जो हम ऑलरेडी बता चुके हैं। डी आर्सोनेबल गैल्वेनोमीटर का टर्क इक्वेशन हम बता चुके हैं, सेम टू सेम वैसा ही होगा। हम लोग देखे थे स्टीडी स्टेट में क्या होता है, फाइनल स्टीडी स्टेट में, फाइनल स्टीडी स्टेट में, स्टेट में मीन्स जब स्थिर रहेगा डिफ्लेक्शन करके, उस समय में डिफ्लेक्टिंग टर्क और कंट्रोलिंग टर्क दोनों क्या होता है, बराबर होता है। फाइनल स्टीडी स्टेट में कंट्रोलिंग टर्क, डिफ्लेक्टिंग टर्क और कंट्रोलिंग टर्क दोनों क्या होता है, इक्वल होता है। तो हम लोग जानते हैं deflecting torque is equal to T of D equal to क्या होता है, जी आई होता है, और जी क्या है, डिस्प्लेसमेंट कांस्टेंट है, और आई क्या है, करंट इन द कॉइल है। तो जी इज इक्वल टू क्या होता है, एन बी ए होता है, ये भी हम लोग जानते हैं, जी है डिस्प्लेसमेंट कांस्टेंट। तो यहाँ पे देखिए T D, T D equal to क्या गया, जी आई, और कंट्रोलिंग टर्क इक्वल टू क्या होता है, के इंटू थीटा। के क्या है, spring constant, C into theta लिखिए या के इंटू थीटा, सी और के दोनों से हम लोग स्प्रिंग कांस्टेंट या रिस्टोरिंग कांस्टेंट को हम लोग देते हैं, स्प्रिंग कांस्टेंट। के क्या है, स्प्रिंग कांस्टेंट। तो अब देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, के इंटू थीटा। तो यहाँ से थीटा क्या है, डिफ्लेक्शन है, पॉइंटर का जो डिफ्लेक्शन होता है उसी को हम लोग थीटा से डिनोट करते हैं। तो थीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा, जी आई बट्टे के, और जी और के क्या होता है, कांस्टेंट होता है। जी क्या है, डिस्प्लेसमेंट कांस्टेंट, और के क्या है, स्प्रिंग कांस्टेंट। तो डिस्प्लेसमेंट कांस्टेंट नाम से क्लियर है, कांस्टेंट उसका वैल्यू होगा, और के जो है स्प्रिंग कांस्टेंट वो भी कांस्टेंट होगा। तो देखिए यहाँ पे थीटा जो है, डिफ्लेक्शन जो है क्या हो जाएगा, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू करंट हो जाएगा। तो यहाँ पे ये दोनों कांस्टेंट है तो क्या होगा, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू आई हो जाएगा। तो इसमें क्या होता है, जो PMMC इंस्ट्रूमेंट है उसका स्केल जो होता है यूनिफॉर्म होता है। मीन्स देखिए ये थीटा और आई डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, मीन्स जैसे जैसे थीटा बढ़ेगा वैसे वैसे आपका करंट का वैल्यू क्या होगा, बढ़ते चला जाएगा। तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, तो इसीलिए PMMC इंस्ट्रूमेंट का, PMMC इंस्ट्रूमेंट का स्केल क्या होता है, यूनिफॉर्म स्केल होता है। यही रिलेशन है, यूनिफॉर्म स्केल होता है, याद रखिए ऑब्जेक्टिव में पूछेगा। नेक्स्ट हम लोग एरर्स देखेंगे, PMMC इंस्ट्रूमेंट में क्या एरर आता है, एडवांटेज डिसएडवांटेज।
अब हम लोग errors in PMMC instrument, PMMC instrument में किस तरह का एरर आता है उसको हम लोग देखेंगे। तो देखिए, the main sources of error in moving coil instrument due to, जो मूविंग कॉइल इंस्ट्रूमेंट होता है, PMMC क्या है, मूविंग कॉइल इंस्ट्रूमेंट है। डी आर्सोनेबल गैल्वेनोमीटर क्या है, मूविंग कॉइल इंस्ट्रूमेंट है, कॉइल मूव करता है। तो मूविंग कॉइल इंस्ट्रूमेंट में किस तरह का एरर आता है, तो देखिए, weakening of permanent magnets due to ageing, ageing, ageing and temperature effect, and temperature effect. Permanent magnet में क्या होता है, पर, जो परमानेंट मैग्नेट हम लोग यूज करते हैं वो कमज़ोर पड़ जाता है, उसका इफेक्ट कम हो जाता है, वीकनिंग हो जाता है। किसके कारण, एज के साथ। जैसे जैसे जा-, ये ओल्ड होगा, पुराना होगा, जैसे जैसे वैसे वैसे क्या होगा, ये कमज़ोर पड़ जाएगा और टेम्परेचर इफेक्ट के कारण ये क्या होता है, कमज़ोर हो जाता है। दूसरा है weakening of spring due to ageing and temperature effect. जो आपका स्प्रिंग यूज करते हैं वो स्प्रिंग क्या होता है, एज के साथ जैसे जैसे पुराना होता है ये क्या होता है, कमज़ोर हो जाता है। एज स्प्रिंग कमज़ोर हो जाता है, परमानेंट मैग्नेट जो यूज करते हैं वो कमज़ोर हो जाता है। Change of resistance of the moving coil with temperature, जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ता है तो मूविंग कॉइल का रेसिस्टेंस जो है वो क्या होता है, चेंज हो जाता है। तो इस तरह के एरर जो है PMMC इंस्ट्रूमेंट में देखने को मिलता है। नेक्स्ट है एडवांटेज ऑफ PMMC इंस्ट्रूमेंट। जो permanent magnet moving coil instrument है उसका एडवांटेज क्या है, तो देखिए पहला लो पावर कंजम्पशन, इसमें जो पावर कंजम्पशन है वो बहुत ही कम है, लो पावर कंजम्पशन, ये कम पावर को कंज्यूम करता है तो बहुत, बहुत अच्छी बात है। सेकेंड है their scales are uniform. PMMC instrument का जो स्केल होता है वो यूनिफॉर्म होता है। हम अभी दिखलाए थे आपको थीटा जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू आई होता है, जैसे जैसे डिफ्लेक्शन होता है पॉइंटर में वैसे वैसे करंट आपका वेरी करता है, तो इसका स्केल क्या होता है, यूनिफॉर्म होता है। नो हिस्टेरेसिस लॉस, कोई भी हिस्टेरेसिस लॉस नहीं होता है, लॉस नहीं होता है तो एफिशिएंसी बढ़ जाएगा। High torque to weight ratio, torque to weight ratio होता है वो क्या होता है, हाई होता है, तो अच्छी बात है। They have very effective and efficient eddy current damping, और इसमें क्या होता है PMMC इंस्ट्रूमेंट में बहुत ही इफेक्टिव और इफिशियंट ईडी करंट डैम्पिंग होता है। नेक्स्ट है range can be extended with shunts और मल्टीप्लायर। शंट्स और या मल्टीप्लायर्स की मदद से हम लोग क्या करते हैं, इसके रेंज को बढ़ा लेते हैं, बढ़ा सकते हैं। नेक्स्ट है डिसएडवांटेज ऑफ PMMC इंस्ट्रूमेंट। तो PMMC इंस्ट्रूमेंट का डिसएडवांटेज क्या है, खामियां क्या है, somewhat costlier as compare to moving iron instrument. अगर मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट से हम लोग कंपेयर करें तो ये क्या होता है, थोड़ा कॉस्टली होता है, ठीक है।
Can not be use for AC measurement. हम लोग PMMC इंस्ट्रूमेंट से एसी मेजर नहीं कर सकते हैं, ओनली एंड ओनली हम लोग डीसी मेजर करते हैं। तो एसी मेजर नहीं करते हैं, ये भी क्या होगा, इसका डिसएडवांटेज हो गया। तीसरा देखिए, some errors are set in due to ageing control spring and the permanent magnet. कुछ जो है एरर आता है, जैसे जैसे पुराना होता है आपका इंस्ट्रूमेंट तो आपका मैग्नेट क्या होता है, वीकनिंग कमज़ोर हो जाता है, स्प्रिंग कमज़ोर हो जाता है, जिसके कारण क्या होता है, एरर प्रोड्यूस करता है। Friction and temperature might introduce errors as in case of other instrument. और अदर इंस्ट्रूमेंट में जैसे फ्रिक्शन और टेम्परेचर के कारण एरर आता है, उसी तरह PMMC इंस्ट्रूमेंट में भी माइट भी हो सकता है फ्रिक्शन और टेम्परेचर के कारण एरर आता है। तो इस तरह का डिस-, ये डिसएडवांटेज भी हो गया, एरर प्रोड्यूस करा मीन्स डिसएडवांटेज ही है। तो इस लेक्चर में हम लोग देखे PMMC इंस्ट्रूमेंट क्या होता है, उसका कंस्ट्रक्शन देखे, पार्ट्स देखे, एरर्स देखे, एडवांटेज देखे, डिसएडवांटेज देखे। Thank you for watching this video, thank you so much.